तो पिछले Part में हमने देखा था कि शाओ शेन ने अब किंग की तलवार को बाहर निकाल लिया था, जिसे देखकर सब बहुत शौक होते हैं। मगर अब शाओ शेन ने जितना एक्सपेक्ट किया था उतना वो स्वॉर्ड काम नहीं आती, क्योंकि योंग फेंग की पावर बहुत ज्यादा थी, इसीलिए योंग फेंग बहुत इजीली अपनी पावर से अटैक को रोक देता है। इसके बाद अब ये Part भी यहीं इसी के आगे से स्टार्ट होता है। पहले हमें पिछले Part का सीन दिखाया जाता है जिसमें शाओ शेन योंग फेंग की तरफ अटैक करता है। साथ ही योंग फेंग भी अपने अटैक से शाओ शेन के अटैक को रोकने की ट्राई करता है। इससे शाओ शेन की वो ड्रैगन वहीं पर खत्म हो जाती है। लेकिन हम देखते हैं कि अब जैसे ही वो अटैक शाओ शेन की तरफ बढ़ रहा था, तभी खुद को लगने से पहले ही शाओ शेन अपने सामने एक शील्ड बना लेता है, जिससे उसे वो अटैक नहीं लगता। मगर अभी भी सभी मास्टर्स ये सब देखकर बहुत शौक हो रहे थे। साथ ही मेडिसिन वैली के मेडिसिन किंग कहते हैं कि शाओ शेन ने ये शील्ड किंग की तलवार की मदद से बनाई थी, जिस कारण शाओ शेन आज इस अटैक को रोक पाया है, वरना अगर अभी वो इस शील्ड का यूज ना करता तो शायद आज शाओ शेन जिंदा भी नहीं होता। इसके बाद हम देखते हैं कि उस शील्ड को बनाने के बाद अब शाओ शेन बहुत ज्यादा थक चुका था। दरअसल अभी उसने उस शील्ड को बनाने में अपनी सारी एनर्जी का यूज कर लिया था। तो अब ये देखकर उसका एक सोल्जर उसके पास आता है और उसे संभालता है। साथ ही वो शाओ शेन से वहां से चलने को कहता है, लेकिन इस पर शाओ शेन उससे कहता है कि तुम्हें मेरी इतनी चिंता करने की जरूरत नहीं है, मैं अभी भी आगे की सिचुएशन खुद से संभाल सकता हूँ। इसके बाद हम देखते हैं कि योंग फेंग भी एक बार और शाओ तियान को मौका देता है। इसमें वो शाओ शेन से कहता है कि अगर शाओ शेन अभी रुकता है तो इसके बदले योंग फेंग उसे जिंदा जाने देगा, लेकिन शाओ शेन अभी भी समझने को तैयार नहीं था। इस कारण वो कहता है कि मुझे माफ करने की कोई जरूरत नहीं है और तुम मुझे कम समझने की गलती बिल्कुल मत करना। मुझे पता है कि तुम बहुत पावरफुल हो, साथ ही तुम मुझसे भी ज्यादा ताकतवर हो, लेकिन इससे मुझे कुछ फर्क नहीं पड़ता क्योंकि मेरे पास लेजेंडरी स्वॉर्ड है और आज मैं किसी भी कीमत पर तुम्हें हरा कर ही रहूंगा। वैसे ये सब बातें शाओ शेन बहुत स्माइल के साथ कह रहा है और इसका कारण कुछ और ही था। दरअसल उसने किंग से सिर्फ उनकी वो एक लेजेंडरी स्वॉर्ड नहीं ली थी, बल्कि उसने इससे भी ज्यादा खतरनाक और इससे भी पावरफुल एक वेपन किंग से ले लिया था, जो इसकी तरह की एक लेजेंडरी स्वॉर्ड है। लेकिन उसकी खास बात यह है कि वो इस स्वॉर्ड से भी कई गुना ज्यादा खतरनाक और पावरफुल है। इसे फेरी स्वॉर्ड कहा जाता है, जो कि इस पूरे ऑर्नामेंट विला की पावर को संभालती है। अब शाओ शेन उस स्वॉर्ड को बाहर निकालने लगता है तो अब जैसे ही प्रिंसेस उसे देखती है तो फिर एक बार पहले की तरह बहुत ज्यादा शौक हो जाती है। उन्हें एक बार फिर अपने फादर की बहुत ज्यादा चिंता होने लगती है। अब इस बार वो खुद शाओ शेन से पूछती है कि आखिर तुमने फादर के साथ क्या किया है और ये सब चीजें तुम्हारे पास कहाँ से आई, जिस पर शाओ शेन प्रिंसेस से कहता है कि आप चिंता मत कीजिए, फादर को कुछ भी नहीं हुआ है और वैसे भी वो आपकी या मेरी शादी देखे बिना मर भी नहीं सकती और ना ही मैं उन्हें मरने दूंगा। अब ये सब सुनकर प्रिंसेस बहुत शौक होती है। इसके बाद हम देखते हैं कि अब शाओ शेन और फेरी स्वॉर्ड पूरी तरह से तैयार थी अपना पहला अटैक करने के लिए। साथ ही अब शाओ शेन भी तुरंत ही उस सबसे पावरफुल अटैक कर देता है। ये अटैक पिछले नाइन साल से आज तक कभी परफॉर्म नहीं किया गया है।
दरअसल ये स्वॉर्ड इस पूरे अर्नामेंट विला की शान है और सबसे ज्यादा पावरफुल वेपन है। साथ ही अब इस स्वॉर्ड को देखकर सभी मास्टर्स बहुत ज्यादा शौक थे। हम देखते हैं कि जब शाओशेन अपने पहले अटैक के लिए एक फॉर्मेशन बनाना चालू करता है तो ये फॉर्मेशन थोड़ी सी जगह में नहीं बनता, बल्कि बहुत दूर दूर तक फैलने लगता है। इसकी पावर से अर्नामेंट विला के बड़े बड़े पहाड़ हिलने लगे थे। दरअसल ये स्वॉर्ड अर्नामेंट विला से कनेक्ट है, इसीलिए इसे fairy sword of mountain and river भी कहा जाता है। जिसके बाद अब हम देखते हैं कि सभी मास्टर्स ये सब देखकर बहुत शौक हो रहे थे। अब उनमें से एक मास्टर कहता है कि युंग फैंग अब इससे बच ही नहीं सकता, क्योंकि उन सभी को इस स्वॉर्ड के ट्रू पावर के बारे में पता है। साथ ही इसके बाद उन सभी की बातों से हमें ये कहानी पता चलती है कि आज से करीब नौ साल पहले की बात है, जब किंग फैंग यू एक जियान धर्म से आगे के कल्टीवेटर पर बहुत गुस्सा हुए थे। साथ ही जब उनकी फाइट हुई थी तब किंग ने नौ साल पहले इस रिवर माउंटेन फॉर्मेशन का यूज किया था। ये फॉर्मेशन इतना खतरनाक था कि इसकी वजह से ही आज नौ साल बाद तक किसी की हिम्मत नहीं पड़ी कि वो ऑर्नामेंट विला पर हमला कर सके। और यही कारण था कि ये सभी मास्टर्स भी शांति से सिर्फ युंग फैंग को लेने आए थे, वरना ये तो इतने अलग अलग क्लेन से हैं कि इनकी सबकी आर्मी भी बहुत ज्यादा हो सकती थी। अब इसके बाद इस फॉर्मेशन को देखकर मेडिसिन किंग भी कहते हैं कि इस बार अब मैं कंफर्म होकर ये बात कह सकता हूँ कि इस बार अब युंग फैंग इस अटैक से नहीं बच पाएगा। जिसके बाद अब हम शियाओजी को देखते हैं जो कि अभी उस स्वॉर्ड को ही देख रही थी। अब तभी उसका वो सैनिक उसे बोलता है कि अब आपको क्या लगता है, क्या युंग फैंग इन्हें रोक पाएगा? जिसके बाद अब शियाओजी कंटिन्यू देखते रहने को कहती है। साथ ही अभी हम लीन को भी देखते हैं जो कि बहुत ज्यादा चिंता में लग रही थी, क्योंकि उसे भी लग रहा था कि शायद से युंग फैंग इस स्वॉर्ड को नहीं रोक पाएगा, मगर अब वो चाह कर भी कुछ भी नहीं कर सकती थी। फिर अब हम वापस युंग फैंग की तरफ आते हैं और यहाँ हम देखते हैं कि युंग फैंग के चेहरे पर अभी भी पहले की तरह बहुत ज्यादा कॉन्फिडेंस था और एक स्माइल थी, एक विश्वास था कि हाँ मैं इस पूरे फॉर्मेशन को रोक सकता हूँ। फिर इसके बाद अब युंग फैंग शाओ शेन से कहता है कि तुम्हारी ये स्वॉर्ड मुझे बहुत अच्छी लगी, इसका मोमेंटम भी बहुत अच्छा है। इस पर अब शाओ शेन उससे कहता है कि ठीक है, तो देखते हैं कि तुम इसे रोक पाते हो भी कि नहीं। और अब इतना कहते ही शाओ शेन इस स्वॉर्ड से अपना पहला अटैक चालू करता है। वैसे अभी फॉर्मेशन पूरी तरीके से चारों तरफ बन चुका था, जिसके बाद अब ये अटैक कुछ जगह की एनर्जी को खींचकर उनसे कुछ स्वॉर्ड क्लोन्स बनाता है। ये स्वॉर्ड क्लोन्स बहुत ज्यादा ताकतवर थे, जिसके बाद अब शाओ शेन वो सारे क्लोन्स को युंग फैंग की तरफ फेंक देता है। अब युंग फैंग ये देखकर अपनी धर्मा बॉडी को समन करता है और साथ ही तुरंत धर्मा बॉडी के साथ अपना पाम अटैक का यूज करता है। ये लूसेंट पाम अटैक था। बेसिकली ये बहुत ही डिसेंट एनर्जी से बना होता है, जिस कारण ये पाम सभी स्वॉर्ड्स को इजीली अपने आगे रोक लेता है। साथ ही जो स्वॉर्ड उसके पास से जा रही थी ये उसे भी अपनी तरफ खींच लेता है। इसके बाद अब शाओशन अपने बहुत सारे स्वॉर्ड क्लोन्स का यूज एक साथ करता है, लेकिन ऐसा करने का भी कोई फायदा नहीं होता, वो सारे क्लोन्स इजीली डिस्ट्रॉय हो जाते हैं। मगर हम देखते हैं कि इससे युंग फैंग का लूसेंट पाम अटैक भी डिस्ट्रॉय हो चुका था, पर अब शाओशेन रुकता नहीं है, बल्कि वो तुरंत ही अपना अगला अटैक चालू कर देता है। इसमें वो फिर से बहुत सारे स्वॉर्ड्स क्लोन्स का यूज करता है और उन्हें युंग फैंग की तरफ भेजता है। तो अब इस बार उन्हें रोकने के लिए युंग फैंग अपनी धर्मा बॉडी का यूज नहीं करता, बल्कि इस बार वो अपनी स्वॉर्ड को लेकर खुद आगे जाता है।
साथ ही हम देखते हैं कि वो अब अपनी स्वॉर्ड से उन सभी स्वॉर्ड क्लोन्स को रोकने की कोशिश कर रहा था। साथ ही उसने जब अपनी स्वॉर्ड खुद चलाई थी तो एक बार फिर उसने उसी टेक्निक का यूज किया था, जिसे पिछले एपिसोड में हमने देखा था। इस टेक्निक से उसके स्वॉर्ड से पूरे नाइन ड्रैगन्स निकल कर आते हैं, जिनमें उस स्वॉर्ड की इक्वल इक्वल एनर्जी डिस्ट्रीब्यूट थी। मगर अब हम देखते हैं कि शाओशेन उस स्वॉर्ड को इतनी अच्छी तरह से यूज कर रहा था कि योंगफेंग का अटैक किसी काम नहीं आता, क्योंकि वो सारे ड्रैगन्स एक एक करके डिस्ट्रॉय होते जा रहे थे। शाओशेन अब इस चीज से अंदर ही अंदर बहुत ज्यादा कॉन्फिडेंट हो चुका था। वो तुरंत ही और सारे क्लोन्स बनाता है और सीधे ही योंगफेंग की तरफ अटैक करता है। लेकिन अभी योंगफेंग की धर्मा बॉडी ऑलरेडी तैयार थी, इसलिए वो तुरंत सभी क्लोन्स को रोक देती है। मगर अब योंगफेंग इतने तक नहीं रुकता, वो इस लड़ाई को और ज्यादा एक्सट्रीम लेवल तक जाने की कोशिश करता है, क्योंकि इस बार वो अपने स्वॉर्ड्स के क्लोन्स के कुछ नंबर बढ़ा देता है। दरअसल इस बार वो पूरे दस हजार स्वॉर्ड्स क्लोन्स का यूज कर रहा था, जिसमें उतनी जगह की एनर्जी से कुछ नहीं होने वाला था। इसीलिए अब वो तुरंत ही आसपास की सारी जगह की एनर्जी का यूज करता है और सक्सेसफुली पूरे दस हजार स्वॉर्ड्स क्लोन्स बनाता है। साथ ही अब उसने सीधे ही उन्हें योंगफेंग की तरफ भेज दिया था। हम देखते हैं कि वो सारे क्लोन्स योंगफेंग की धर्मा बॉडी की तरफ बढ़ रहे थे, मगर अब योंगफेंग ये सारे स्वॉर्ड से बच नहीं पाता, जिस कारण उसे ये सारे स्वॉर्ड्स क्लोन्स लग जाते हैं और इसे अब योंगफेंग दूर फेंक गया था। लेकिन अब जब वो नीचे गिरने वाला था तभी वो एक बैरियर बना लेता है। वैसे ये बैरियर उसके एनर्जी से बना हुआ था, साथ ही ये बैरियर उसे चारों तरफ से कवर करे हुए था, इस कारण नीचे गिरने पर भी उसे बिल्कुल चोट नहीं लगती। और अब जब वो सारे स्वॉर्ड क्लोन्स योंगफेंग की तरफ आते हैं तो उस बैरियर की वजह से वो सब पहले ही रुक जाते हैं। अब इसी बीच दूसरी तरफ हम मिस्टर मॉन्क को भी देखते हैं, जो कि अब खड़े हो चुके थे और साथ ही अपने किक की भी वो पिल डिसॉल्विंग टेक्निक पूरी हो चुकी थी। इसके बाद अब शाओशेन उनकी तरफ भी स्वॉर्ड से क्लोन से अटैक करता है। अब मिस्टर मॉन्क अपनी धर्मा बॉडी को समन कर कर उसे एक बड़ा सा पावरफुल बैरियर बनाते हैं। इस बैरियर का साइज बहुत ज्यादा बड़ा था, इस कारण वो सारी स्वॉर्ड्स उन्हें नहीं लगती और उस बैरियर से बाहर ही टकरा जाती है। अब पहली तरफ योंगफेंग अपनी पूरी कोशिश कर रहा था कि उन सभी स्वॉर्ड क्लोन्स को रोक सके, जिसके बाद अब हम शियाओजी को देखते हैं जो कि अभी बहुत चिंता में लग रही थी। साथ ही उसका वो सोल्जर उसे पूछता है कि क्या योंगफेंग अभी भी इस लड़ाई को जीत सकता है। मगर अब इसके बाद हम तुरंत ही प्रिंसेस को देखते हैं जो कि बहुत चिंता में थी। साथ ही वो योंगफेंग को बचाने के लिए उसकी तरफ बढ़ने लगी थी, मगर तभी शाओशेन उन पर भी अटैक करता है और उन्हें पास आने से दूर कर देता है। इसके बाद हम देखते हैं कि योंगफेंग की तरफ और बहुत से स्वॉर्ड क्लोन्स बढ़ रहे थे, मगर वो एक बार फिर बैरियर बना लेता है उन सभी क्लोन्स से बचने के लिए। हम देखते हैं कि मिस्टर मॉन्क और योंगफेंग दोनों ही बहुत ज्यादा थक चुके थे। वैसे ये चीज उन सभी मास्टर्स ने भी देख ली थी और अब वो भी ये समझ गए थे कि हाँ, अब शायद एक और अटैक इन्हें खत्म करने के लिए काफी है। इसके बाद हम देखते हैं कि शाओशेन अपने लास्ट अटैक के लिए पूरी तरह से तैयार था और उसने सारे स्वॉर्ड्स क्लोन्स और सारी एनर्जी सिर्फ एक क्लोन में भर दिया था। इसकी वजह से उस स्वॉर्ड का साइज बहुत बड़ा हो गया था। साथ ही उसमें से बहुत ज्यादा तेज एनर्जी निकल रही थी। ये एनर्जी इतनी ज्यादा तेज और पावरफुल थी कि इसकी वजह से योंगफेंग और मिस्टर मॉन्क दोनों को बहुत इफेक्ट पड़ता है। साथ ही अब शाओशेन अटैक के लिए पूरी तरह से तैयार था।
मगर अब इसी के साथ ये Part यहीं पे खत्म हो जाता है। तो अब अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज इसे लाइक कर देना और हमारे इस प्यारे से चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो अब मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye guys and take care.